Hello friends, welcome back to our channel subscribe for stocks. तो आज हम बात करेंगे uh, ऐसे चार बेहतरीन स्टॉक्स के बारे में जो कि uh, मेरे रडार पर आए हैं और बावजूद इसके कि मार्केट एकदम पीक पर चल रहा है, उसके बावजूद भी मुझे लगता है इसमें काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ हैं। तो इसी इन्हीं अपॉर्चुनिटीज़ को इनकैश करने के लिए हम इस वीडियो में हम मिले हैं और I think आप सभी को पिछली वीडियो में भी आपको याद होगा कि एलेकॉन मैंने बताया था जिसमें कि बहुत ही अच्छी बढ़त आई है, एम एस फाइनेंशियल मैंने बताया था, वो भी बहुत ही अच्छा तेज़ी से बढ़ा है और I am sure कि आपने काफ़ी अच्छा पैसा बनाया भी होगा उन दोनों ही स्टॉक में। रेमंड अभी एकदम कंसोलिडेट कर रहा है, जिस दिन निकलेगा उस दिन आपको का, काफ़ी अच्छा पैसा मिलेगा। संडे को मैंने एक वीडियो डाली थी जहां पर कि मैंने आपको ऑप्शंस के बारे में थोड़ा सा बताया था कि ऑप्शंस क्या होते हैं, किस तरह से आप उसमें ऑपरेट करते हैं, किसमें कितना पैसा लगता है, ऑप्शन बाइंग क्यों कर, नहीं करनी चाहिए, ऑप्शन सेलिंग करने के क्या रीजंस हैं, वो सारा हमने उस वीडियो में कवर किए थे और I am sure आप सभी ने वो वीडियो देखा होगा। अगर नहीं देखा है तो मैं उसको आई बटन में डाल दूँगा। वो काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो थी मेरी कल की, काफ़ी अप्रिशिएट भी हुई वो वीडियो, तो I am sure कि आप सभी को पसंद आएगी। इससे पहले कि हम इस वीडियो को डिटेल में स्टार्ट करें, मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप सभी से कि आप मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं, और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। So let's quickly start this video. तो आज का जो पहला स्टॉक है, आप देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त एक मोमेंटम है और हम उसी मोमेंटम को चेज़ कर रहे हैं। मैंने थोड़े दिन पहले भी इस स्टॉक को बताया था एक सौ चालीस बयालीस के आसपास, और हमने जो ये बात की थी I think इस कैंडल पर कहीं पर बात की होगी और एक सौ चालीस बयालीस के आसपास, और अभी आप देखेंगे तो मैंने एक सौ अट्ठावन रुपये पे ऑलरेडी पहुंच चुका है और बहुत ही बढ़िया टेरिटरी में ये पहुंच चुका है। अभी भी इसमें लेने के बारे में सोच सकते हैं, जिसका नाम है Bank of baroda. जितने भी पी एस यू बैंक्स हैं, आपने देखा होगा एस बी आई के रिजल्ट्स आए और बहुत ही धमाकेदार रिजल्ट्स आए। तेरह हज़ार करोड़ से ज़्यादा का प्रॉफिट उन्होंने अनाउंस किया, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त प्रॉफिट इन्होंने शो किया है। और ये जो साइकिल टर्न हुई है, आप सभी को पता है ये लॉन्ग टर्म में काम करती है और इसमें काफ़ी अपॉर्चुनिटी अभी बाकी है, तो काफ़ी स्टीम अभी बाकी है, अभी तो चलना शुरू हुए ही हैं ये स्टॉक्स और अभी इसमें काफ़ी ऊपर के लेवल्स आपको देखने को मिलेंगे। और आज बहुत ज़बरदस्त वॉल्यूम के साथ ये चार्ट थोड़ा सा गलत रेड दिखा रहा है, हालांकि ये पूरा तेरह रुपये ऊपर बंद हुआ है, दस परसेंट ऊपर बंद हुआ है। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसमें ये चार्ट में थोड़ा प्रॉब्लम है। तो ये जो आप देखेंगे ये काफ़ी अच्छा वॉल्यूम के साथ ये ऊपर गया है और इसी कारण ये मेरे रडार पर भी आया है आज फिर से। तो एक सौ बयालीस, एक सौ तैंतालीस, एक सौ चालीस to be on safer side stop loss आपका हो जाएगा स्टॉप लॉस आप इसमें 140 के आसपास लगाकर रख सकते हैं। टारगेट क्या होना चाहिए इसमें? टारगेट इसमें ऑलमोस्ट काफ़ी अच्छे इसमें टारगेट मिल सकते हैं। 170 180 के आसपास ये जाने का दमखम पूरी तरह से रखता है। तो 170 180 का इसमें टारगेट हो जाता है, जो कि बहुत ही बढ़िया टारगेट है इस पर्टिकुलर स्टॉक में। तो Bank of baroda ये पहला स्टॉक है, ये जो है वॉल्यूम बार देख सकते हैं आप, अगर आरएसआई देखेंगे आरएसआई भी देख सकते हैं और ये एमएसीडी पर पॉजिटिव क्रॉसओवर्स भी हैं। तो सारे ही पैरामीटर्स में बहुत ही अच्छा लग रहा है मुझे ये, ये पर्टिकुलर स्टॉक। क्या ये मेरे पोर्टफोलियो में है या मेरी ट्रेडिंग पोजीशन है? इसमें मेरी कोई ट्रेडिंग पोजीशन नहीं है। आप सभी को पता है कि पीएसयू बैंक से मैंने एक स्टॉक ले रखा है और वो बहुत पुराने समय से ले रखा है, जो मेरा डबल हो चुका है ऑलरेडी। किसी को भी अगर याद हो वो कौन सा स्टॉक है, क्योंकि अगर कुछ व्यूअर्स ऐसे हैं जो मेरे चैनल पर काफ़ी पुराने टाइम से जुड़े हुए हैं, आप सभी को पता होगा कि मैंने कौन सा स्टॉक पीएसयू बैंकिंग में एक स्टॉक ले रखा है, वो ऑलमोस्ट ऑलरेडी दुगना हो चुका है और वो मैंने अभी भी रखा हुआ है। कमेंट में ज़रूर बताइएगा अगर आपको याद है कि कौन सा वो स्टॉक है। तो इसी के साथ हम अब भी दूसरे स्टॉक पर बात करते हैं। इस पर्टिकुलर स्टॉक में मेरी कोई पोजीशन नहीं है और मेरे रडार पर ज़रूर है। अभी हम दूसरे स्टॉक के बारे में बात करते हैं। तो सेकंड स्टॉक जो है ये आप देख रहे होंगे एक और स्टॉक है जो कि बहुत ही बढ़िया इसमें आज ही ब्रेकआउट आया है। वो कौन सा है? Jm financial का स्टॉक। Jm financial आज 10% ऊपर है। तो क्या ले सकते हैं? बिल्कुल ले सकते हैं, क्योंकि इसमें आज ही जो ब्रेकआउट आया है वो आया है कुछ पिछहत्तर रुपये के आसपास। पिछहत्तर रुपये पे क्या ब्रेकआउट है? ये जो एक पैटर्न बना है आप सभी को बिल्कुल पता होगा कि कौन सा ये पैटर्न कहलाता है। ये एक पैटर्न है जो आप सभी को दिखेगा, अभी आपको दिखने लगेगा। क्या है ये? ये है हेड, ये है shoulder, left shoulder, right shoulder. ये है inverse head and shoulder pattern, जो कि बहुत ही बढ़िया पैटर्न है और इसी वजह से ये मुझे लगता है कि बहुत अच्छा रिटर्न ये दे सकता है और अभी के अभी ले सकते हैं। अभी लेने के बाद इसमें कुछ नाइन्टी सेवन हंड्रेड रुपीज़ तक की चाल देखने को मिल सकती है आपको। इसमें जो नेक्स्ट पड़ाव है इसमें कोई रेजिस्टेंस ही नहीं है। आ, किससे पहले इसमें जो पहला रेजिस्टेंस दिख रहा है वो दिख रहा है नाइन्टी सेवन रुपीज़ पे। तो ये जो है ये इसका पहला रेजिस्टेंस है। तो बहुत ही बढ़िया मुझे लग रहा है चार्ट पर। और अगर आप लेने के बारे में सोच रहे हैं सेवेंटी सेवन पॉइंट टू ज़ीरो पर अभी चल रहा है और इनवर्स हेड एंड शोल्डर का जो रिज़ल्ट है वो बहुत ही उम्दा रिज़ल्ट आता है, बहुत ही बढ़िया पैटर्न है ये। तो इसमें आप ज़रूर अपनी पोजीशन बनाने के बारे में सोच सकते हैं। हालांकि कोई रिकमेंडेशन नहीं है ये चैनल पर, एक सिर्फ जैसे मैंने आपको बताया इनवर्स हेड एंड शोल्डर और बहुत ही बड़ा inverse head and shoulder pattern है। आज 200 D M D M A और सारे ही मूविंग एवरेजेस के ऊपर ये ट्रेड कर रहा है। ब्लू वाली जो लाइन है, ये जो लाइन है, इस ये जो ब्रेकआउट आया है यहीं पर ये ब्रेकआउट है सेवेंटी फाइव रुपीज़ के ऊपर। तो आपका स्टॉप लॉस कहाँ हो जाएगा? स्टॉप लॉस आप लगा सकते हैं इस पर्टिकुलर चार्ट पर सेवेंटी फाइव रुपीज़ का, और टारगेट क्या हो जाता है इसमें नाइन्टी सेवन। नाइन्टी सेवन से पहले कोई रेजिस्टेंस दिख नहीं रहा है मुझे। तो स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ अगर आप ट्रेड करेंगे तो I am sure that you will be in a winning trade. And, uh, इसमें क्या मेरी पोजीशन है? मेरी कोई पोजीशन नहीं है। तो Jm financial में भी कोई मेरी पोजीशन अपनी नहीं है, ये एक डिस्क्लेमर हो जाता है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे इसमें आज बहुत ही ज़बरदस्त वॉल्यूम आया है और वॉल्यूम के साथ प्राइस एक्शन भी हुआ है। तो ये बिल्कुल मुझे स्ट्रॉन्ग फीलिंग है कि ये बहुत बढ़िया चार्ट होने वाला है और बहुत अच्छा रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट होगा इसमें। तो ये हाई कन्विक्शन ट्रेड है, तो इसमें आप ज़रूर अपने रडार पर रख सकते हैं। इसी के साथ हम थर्ड स्टॉक के बारे में बात करते हैं। थर्ड स्टॉक जो है आप सभी को पता होगा, मैंने थोड़े दिन पहले ही आप सभी को सुझाया था कि ये जो लाइन है ग्रीन कलर की लाइन्स है, इस पर मैंने सुझाया था और अभी आज एक और इसमें ब्रेकआउट आया है जो कि बहुत ही बढ़िया ब्रेकआउट है 582 के ऊपर। 582, 583 के ऊपर एक ब्रेकआउट है और इसकी पुष्टि हो चुकी है। Inverse head and shoulder pattern भी आपको देखने को मिलेगा, ये आप देखिए। तो ये जो inverse head and shoulder pattern है ये बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देता है। और GE shipping मैं पहले भी अपने चैनल पर कवर कर चुका हूँ। किसी को अगर याद हो, किसी ने इसमें पैसा लगाया हो और किसी ने पैसा बनाया हो, ज़रूर मुझसे शेयर कीजिएगा, because काफ़ी नीचे स्तर पर बताया था और अभी काफ़ी अच्छा इसमें रिटर्न आ चुका है। हालांकि अभी भी एक बहुत बढ़िया ब्रेकआउट है, तो आप इसमें भी अभी पोजीशन बनाने के बारे में सोच सकते हैं। आज कुछ 9% चला है, बट अभी ये चलने की शुरुआत है, तो आप ज़रूर इसमें सोच सकते हैं। सात सौ रुपये तक की चाल इसमें देख सकते हैं आने वाले टाइम में। तो ये हमारा थर्ड स्टॉक हो जाता है। Now let's talk about the fourth stock of the day. तो ये फोर्थ स्टॉक है, थोड़ा इंटरेस्टिंग स्टॉक है, काफ़ी टाइम से एक दायरे में चल रहा है। ये दायरा क्या है? ये दायरा है, तो ये जो चैनल है, ये चैनल है कुछ आप देखेंगे आ, कुछ 250 रुपये के आसपास, 250 से लेके और 180 या फिर आप देख सकते हैं कुछ दो सौ रुपये तक, 200 से 250 के आसपास ये काफ़ी टाइम से घूम रहा है। ये जो चैनल है ये देखेंगे आप, ये जो चैनल है इसी में घूम रहा है काफ़ी टाइम से। इस चैनल का ब्रेकआउट आज आया है और अभी जो नेक्स्ट पड़ाव मुझे दिखता है वो दिखता है तीन सौ रुपये। तो इसमें जो है आप अगर पोजीशन बनाने के बारे में सोच रहे हैं, इसमें तीन सौ पहला पड़ाव है two sixty nine, two seventy, two sixty nine, two seventy अगर तोड़ देता है तो तीन सौ, तीन सौ रुपये तक इजीली जा सकता है। तीन सौ के ऊपर ये जाने के बारे में सोच सकता है और तीन सौ बीस नेक्स्ट लेवल है। तो इसमें आप अगर अपनी पोजीशन बनाना चाहते हैं तो आपको जो स्टॉप लॉस लगाना होगा वो लगाना होगा 230। तो एस एल क्या है इसका 230। टारगेट्स क्या हैं, तो पहला टारगेट है टी वन अगर आप बोलते हैं तो 270, सेकेंड टारगेट है 300 एंड थर्ड टारगेट है 320। ये टारगेट्स हैं और बहुत मुमकिन है कि तीन सौ रुपये तो बहुत ही ईजिली जा सकता है। ये बहुत ही अच्छी कंपनी है Irb infra में, और इंफ्रा में आप सभी को पता है किस तरह का बूस्ट है। इसमें डिस्क्लेमर ये है कि इसमें मेरी अपनी पोजीशन भी है और इसमें मैंने आज भी कुछ स्टॉक जोड़े हैं क्योंकि आज काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट भी आया है। अगर आप देखेंगे तो ये जो ब्रेकआउट है ये आया है ऑलमोस्ट 245 के ऊपर। तो ये 245 के ऊपर जो ब्रेकआउट है मैंने 255 के आसपास अपने इसमें और ऐड किए हैं, तो वो एक डिस्क्लेमर हो जाता है। आप सभी को पता है मैं इस तरह के डिस्क्लेमर आपको हर बार अपनी हर वीडियो में देता हूँ, सो that आपको ऐसा ना लगे कि मैं आपको सिर्फ और सिर्फ ज्ञान दे रहा हूँ, और अगर ऐसा ना हो कि मैं आपको पोजीशन बना बाद में बनाने के लिए बोलूँ और पहले मैं अपनी पोजीशन लेके बैठा हूँ, तो वैसा काम मैं बिल्कुल नहीं करता हूँ। आप सभी आ, मेरे साथ इतने टाइम से जुड़े हुए हैं। जो भी डिस्क्लेमर है, अगर मेरी पोजीशन ऑलरेडी है तो मैं पहले बताता हूँ, अगर मैं लेने के बारे में सोच रहा हूँ तो मैं ज़रूर बताऊँ, जब मैं लेता हूँ तो भी बताता हूँ और एग्जिट लेता हूँ तो भी मैं आपको सभी लोगों को बताता हूँ। तो ये जो स्टॉक है ये चौथा स्टॉक है और ये आज का आखिरी स्टॉक है। सबसे हाई कन्विक्शन ट्रेड मैंने आप सभी को बताया जो कि है Jm financial. वहाँ पर मुझे बहुत ही अच्छा पैटर्न दिखते हैं और बहुत ही अच्छी चाल देखने को मिल सकती है और रिस्क रिवॉर्ड बहुत ज़बरदस्त है उसमें। तो ये आज के चार स्टॉक्स हो जाते हैं। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही है तो do like my videos, don't forget to share it with your friends and family. And अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्विकली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर डालिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगर आपके पास अभी तक Demat Account ही नहीं है तो क्विकली आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर एंजल वन के थ्रू अपना Demat Account भी खुलवा सकते हैं। वहाँ पर free of cost demat account खुलेगा और आपको जो है ज़ीरो डिलीवरी चार्जेस और ट्रेडिंग के लिए ट्वेंटी रुपीज़ पर ट्रेड है, जो कि बहुत ही नॉमिनल चार्जेस हैं। मैं उसमें ऑप्शन ट्रेडिंग करता हूँ जनरली, आपको मेरे को पता, आपको मैंने बताया भी है, मैंने आपको उसका डैशबोर्ड भी दिखाया किस तरह का उसमें कमाई हो रही है ऑप्शन ट्रेडिंग में। Specially I am an option seller, तो वहाँ पर काफ़ी अच्छा पैसा बन भी रहा है और अगर आप वो भी सीखना चाहते हैं ज़रूर मुझसे जुड़िए। सो, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। Will see you in the next video. Thank you so much for watching this video.